आज हम एक बहुत ही दिलचस्प विषय पर बात करने वाले हैं। भारतीय रेलवे कुछ बड़ा करने जा रहा है। हम बात कर रहे हैं देश के अब तक के सबसे ताकतवर इलेक्ट्रिक इंजन के बारे में। अब सोचिए, पूरे 9000 हॉर्स पावर का इंजन, और इसका परीक्षण भी एक बिल्कुल नए, खास तौर पर बनाए गए हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक पर होने वाला है। भारतीय रेलवे का शक्तिशाली इंजन, गति और आत्मनिर्भरता। तो आज हम इसी पर थोड़ी गहराई से चर्चा करेंगे कि ये नया इंजन और ये खास ट्रैक भारतीय रेलवे की अपनी टेक्नोलॉजी, मतलब आत्मनिर्भरता, और भविष्य की तेज रफ्तार ट्रेनों के लिए कितने अहम हैं।
बिल्कुल, और ये जानना भी जरूरी है कि ये इंजन गुजरात की दाहोद लोकोमोटिव फैक्ट्री में बना है।
अच्छा, दाहोद में।
हाँ, और इसका ट्रायल अगले हफ्ते ही जयपुर जोधपुर रेल मार्ग पर जो नया हाई स्पीड ट्रैक बना है ना, उस पर शुरू होगा।
हाँ। अगले हफ्ते। तो ये तो काफी तेजी से हो रहा है सब, और ये अपने आप में कई चीजें पहली बार हो रही हैं, है ना? एक तो इतना शक्तिशाली इंजन, 9000 हॉर्स पावर, और वो भी भारत के पहले dedicated high speed test track पर।
हाँ बिल्कुल, ये पहली बार है।
ये ट्रैक सुना है गुड़ा से मीठड़ी के बीच है, कोई चौंसठ किलोमीटर लंबा।
जी हाँ, 64 किलोमीटर्स, और इस पर 220 किलोमीटर प्रति घंटे से भी ज्यादा रफ्तार से परीक्षण हो सकेगा। ये बहुत बड़ी बात है।
220 से भी ज्यादा? कमाल है।
बिल्कुल, और यहाँ दिलचस्प बात यह है कि ये सिर्फ गति के बारे में नहीं है। जैसा आपने कहा, ये तकनीकी आत्मनिर्भरता की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम है। ये इंजन यहीं भारत में ही डिजाइन और तैयार हुआ है।
अच्छा।
और ये जो ट्रैक बन रहा है, इसकी लागत करीब 800 करोड़ रुपए है और इसका लगभग 75 परसेंट काम पूरा भी हो चुका है।
800 करोड़? ये तो काफी बड़ा निवेश है।
हाँ, और उम्मीद है कि ये जनवरी 2026 तक पूरी तरह तैयार हो जाएगा। तो आप सोचिए, भविष्य में वंदे भारत हो, बुलेट ट्रेन हो या कोई भी नई हाई स्पीड ट्रेन, उनकी टेस्टिंग इसी ट्रैक पर हो सकेगी।
हाँ हाँ,
हमें बाहर नहीं जाना पड़ेगा इसके लिए।
सही कहा आपने, ये आत्मनिर्भरता वाला पहलू वाकई बहुत महत्वपूर्ण है। अच्छा, तो जब ये इंजन इस नए ट्रैक पर दौड़ेगा तो क्या सिर्फ इसकी टॉप स्पीड ही जांची जाएगी या और भी कुछ परखा जाएगा?
नहीं नहीं, सिर्फ स्पीड नहीं। ये एक बहुत ही व्यापक परीक्षण होगा, डिटेल टेस्टिंग होगी। इंजन कितनी तेजी से स्पीड पकड़ता है, मतलब एक्सेलरेशन, ब्रेकिंग कितनी असरदार है, मोड़ पर या तेज रफ्तार में कितना स्थिर रहता है, स्टेबिलिटी जिसे कहते हैं, इसकी खिंचाव शक्ति यानी ट्रैक्शन कैसा है, झटके कितने झेल पाता है, राइड कंफर्ट कैसा है, वाइब्रेशन कितना होता है, ये सब कुछ देखा जाएगा बारीकी से।
बाप रे, इतनी सारी चीजें!
हाँ, और इतना ही नहीं, इसके साथ साथ ट्रैक के जो सिग्नलिंग सिस्टम्स हैं, ओवरहेड बिजली के तार यानी ओएचई और जो सेफ्टी सिस्टम्स हैं, उनका भी परीक्षण होगा। और ये सब कुछ विशेषज्ञों की कड़ी निगरानी में किया जाएगा, मतलब पूरी तरह से सेफ और सिक्योर तरीके से।
हम्म इसमें एक क्वाजी स्टैटिक टेस्ट का भी जिक्र था उस लेख में। ये नाम थोड़ा टेक्निकल सा लग रहा है, ये क्या चीज़ है?
हाँ, ये एक दिलचस्प टेस्ट है, क्वाजी स्टेटिक टेस्ट। ये E N one four three six three मानकों के अनुसार होता है।
E N one four three six three?
हाँ, ये मूल रूप से यूरोपीय मानक है जो ट्रेन की सुरक्षा और वो ट्रैक के साथ कैसे इंटरैक्ट करती है उसको परखने के लिए बनाए गए हैं।
तो इस क्वाजी स्टैटिक टेस्ट में क्या करते हैं कि इंजन को जानबूझकर, मतलब इंटेंशनली, ट्रैक की सबसे खराब मानी जाने वाली परिस्थितियों में चलाया जाता है।
हाँ। हाँ। सबसे खराब परिस्थितियों में?
हाँ, जैसे कि बहुत तीखा मोड़ हो या ट्रैक थोड़ा उबड़ खाबड़ हो। लेकिन इसमें खास बात यह है कि स्पीड बहुत धीमी रखी जाती है, करीब 15-20 किलोमीटर प्रति घंटा।
सिर्फ पंद्रह बीस?
लेकिन क्यों एक हाई स्पीड इंजन को इतनी धीमी रफ्तार पर क्यों चलाएंगे, वो भी खराब ट्रैक पर?
हाँ, यही तो इसकी खासियत है। इसका मकसद ये देखना है कि अगर ट्रैक की हालत ठीक नहीं है तो क्या इंजन धीमी गति पर भी पूरी तरह स्थिर और सुरक्षित रहता है? कहीं पहिए पटरी से उतरने का कोई खतरा तो नहीं बन रहा? मतलब हम ये परख रहे हैं कि मुश्किल से मुश्किल हालात में भी इंजन का जो बेस है उसकी बुनियाद कितनी मजबूत है।
अच्छा, समझ गया।
हाई स्पीड पर दौड़ाने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो कम स्पीड पर मुश्किल परिस्थितियों में कैसा बर्ताव करता है। तो ये सिर्फ इंजन का टेस्ट नहीं है, ये ट्रैक की मजबूती का भी इम्तिहान है।
बिल्कुल सही। मतलब रफ्तार पकड़ने से पहले ये पक्का करना कि बुनियाद एकदम मजबूत है, चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों, ये तो बहुत अहम है। तो कुल मिला के भारत न सिर्फ अपना सबसे शक्तिशाली इंजन टेस्ट कर रहा है, बल्कि उसे एक अत्याधुनिक नए ट्रैक पर हर तरह की चुनौती के लिए तैयार कर रहा है ना?
बिल्कुल, ये तकनीकी आत्मनिर्भरता की दिशा में एक बड़ा और बहुत ही ठोस कदम है। और यहीं से एक सवाल मन में आता है सोचने के लिए। हाँ बताइए। कि आप जब भारत गति और शक्ति के मामले में ये अहम पड़ाव पार कर रहा है, तो भारतीय रेलवे के लिए अगला बड़ा तकनीकी लक्ष्य या कोई नया इनोवेशन क्या हो सकता है? मतलब व्हाट्स नेक्स्ट, इस पर भी सोचना चाहिए।
दोस्तों, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी का आइकॉन बेल बटन को अवश्य प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास में पहुंच सके। Thanks दोस्तों।